अस्सलाम वालेकुम and hello to all students. आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है Gram Staining. Gram Staining जो है ये तरीका क्रिश्चियन ग्राम ने इसको डिस्कवर किया, इसको मुतारफ़ करवाया। इसकी मदद से हम बैक्टीरिया को स्टेन करते हैं और इसे Gram Staining का जो है वो तरीका कहा जाता है, प्रोसीजर कहा जाता है। तो आइए देखते हैं ये क्यों और कैसे इस्तेमाल होता है। तो सबसे पहले मेरे पास आपको पता है बैक्टीरिया के सेल वॉल का स्ट्रक्चर आप ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा उसको ब्रीफली डिस्क्राइब कर देता हूँ कि सेल वॉल और Gram Staining की बिना के ऊपर जो बैक्टीरिया होते हैं इनकी दो टाइप्स होती हैं। एक होते हैं Gram negative bacteria और एक होते हैं Gram positive bacteria. फ़र्क क्या होता है? अगर आप Gram negative bacteria की सेल वॉल का मैंने क्रॉस सेक्शन लिया हुआ, यानी छोटा सा एक पीस का कर उसको माइक्रोस्कोप से बड़ा करके आपको दिखा रहा हूँ। तो जैसा कि आपको पता है कि जो बैक्टीरिया के सेल के बाहर की तरफ एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है जिसे सेल वॉल कहते हैं, जो Peptidoglycan या म्यूरिन की बनी होती है। ये Peptidoglycan क्या है? ये पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है? प्रोटीन के टुकड़े हैं और उसके साथ कार्बोहाइड्रेट्स हैं। इन दोनों को मिलाते हैं तो पेप्टिडो यानी पेप्टिडो निकला है पेप्टाइड फ्रेगमेंट से और ग्लाइकन निकला है कार्बोहाइड्रेट की चेन से, तो इसलिए Peptidoglycan बन जाता है। इसके अलावा जो बैक्टीरिया की सेल वॉल है उसमें लिपिड्स भी होते हैं, उसके अलावा उसके अंदर टिकोइक एसिड भी होता है और भी थोड़ी सी इसकी कंपोजिशन है, बहरहाल वो एक अलग लेक्चर है। तो यहाँ पर हम मैं आपको उसकी सेल वॉल दिखा रहा हूँ Gram negative bacteria. अब Gram negative bacteria क्या होते हैं ये भी अभी हम डिस्कस करते हैं। इसकी जो सेल वॉल होती है उसके जो है उसमें दो मेम्ब्रेन्स होती हैं। एक जो है वो अंदर की तरफ मेम्ब्रेन होती है जिसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, और एक बाहर की तरफ मेम्ब्रेन होती है वो भी लिपिड की बनी होती है। तो उसके दरमियान में ये बारीक सी जो ब्लू कलर की आपको लेयर नज़र आ रही है ये Peptidoglycan है, ये इसकी सेल वॉल है। और इसकी जो सेल वॉल है ये एज़ कंपेयर टू पॉजिटिव के थिक होती है, थिन होती है, बारीक होती है। तो ये देखें ये लिपिड की बाई लेयर है, ये ऊपर लिपिड के मालिक्यूल हैं, लिपिड के मालिक्यूल हैं, दरमियान में प्रोटीन के मालिक्यूल एम्बेडेड हैं, जिसे आप लिपिड बाई लेयर कहते हैं। ये तमाम प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती हैं, सेल मेम्ब्रेन होती हैं, वो इसी से बनी होती हैं। इसी तरीके से बाहर की तरफ भी एक लिपिड बाई लेयर है जिसमें लिपिड के मालिक्यूल हैं, साथ उसके अंदर प्रोटीन के मालिक्यूल हैं। दरमियान में आपको ब्लू कलर की जो लेयर नज़र आ रही है ये Peptidoglycan जो कि इसकी सेल वॉल है। इन दोनों के दरमियान में Peptidoglycan और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के दरमियान में एक स्पेस होती है जिसे प्री प्लाज्मिक स्पेस कहते हैं। ये कुछ बैक्टीरिया में होती है और कुछ में नहीं होती।
इसके अलावा जो आउटर मेम्ब्रेन है उसमें ट्रांसपोर्ट के लिए सुराख होते हैं जो कि प्रोटीन के बने होते हैं, उन्हें पोरन कहते हैं। इसके अलावा लिपिड के मालिक्यूल होते हैं जो कि इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ अटैच होते हैं। तो ये जो मैंने छोटा सा ब्रीफली आपको स्ट्रक्चर बताया है ये Gram negative bacteria का है। अगर हम Gram positive bacteria की सेल वॉल को देखें तो as compare to gram negative bacteria, gram positive bacteria की जो सेल वॉल है वो रिलेटिवली थिकर होती है, मोटी होती है। अब ये देखें, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है बैक्टीरिया की जो कि अंदर की तरफ है, ये लिपिड बाइलेयर पर बनी हुई है, इसके अंदर प्रोटीन के मालिक्यूल एम्बेडेड हैं, इसे लिपिड बाइलेयर कहते हैं। लेकिन इसके बाहर आपको एक मोटी सी लेयर नज़र आ रही है, ये सारी की सारी सेल वॉल है, ये Peptidoglycan की बनी हुई है। अब आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं कि इसकी सेल वॉल बहुत बारीक है, पतली है, जबकि इसकी दीवार जो है वो काफ़ी मोटी है। ये भी Peptidoglycan बनी हुई है, इसके अंदर आपको ये लंबे लंबे रेशे नज़र आ रहे हैं जो कि टिकोइक एसिड है और ये सारी इसकी सेल वॉल है। तो इस तरीके से Gram positive और Gram नेगेटिव में थोड़ा सा सेल वॉल का फ़र्क होता है। अब बैक्टीरिया जो हैं ये वैसे तो ट्रांसपेरेंट होते हैं, वो हमें माइक्रोस्कोप से नज़र नहीं आते, लेकिन जब हमने इन्हें देखना होता है तो आपको पता है एक स्टेनिंग प्रोसीजर होता है जिसमें हम किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रंग करते हैं, स्टेन करते हैं ताकि वो विजिबल हो सकें और हमें आसानी से नज़र आ जाएं। तो सबसे पहले जहाँ से भी आपका बैक्टीरिया का सोर्स है उसको हम एक ग्लास की स्लाइड के ऊपर गिराते हैं, उसकी एक समीर बनाते हैं, एक बारीक सी लेयर बनाते हैं, इसे हम कहते हैं फिक्सेशन। तो फॉर एग्जांपल आप एक लैब में गए हैं, वहाँ पर आपने एक ग्लास स्लाइड के ऊपर बैक्टीरिया जो हैं वो हासिल किए हैं, वो कोई भी हो सकते हैं, Gram positive या Gram नेगेटिव। उसको हम हीट करते हैं। हीट से वो क्या होता है, हल्की सी हीटिंग करने से जो बैक्टीरिया हैं वो उस ग्लास की स्लाइड के ऊपर फिक्स हो जाते हैं और आसानी के साथ रिमूव नहीं हो सके, इसे हम कहते हैं फिक्सेशन। तो यहाँ पर मैंने दोनों तरफ डायग्राम बनाई है कि हमने बैक्टीरिया को फिक्स कर लिया है बाय हीटिंग। अगला जो प्रोसेस होता है वो होता है उसको स्टेन करना। हम जो आमतौर पर डाई इस्तेमाल करते हैं वो है क्रिस्टल वॉयलेट। क्रिस्टल वॉयलेट जो है ये पर्पल कलर की एक स्टेन होती है जो हम बैक्टीरिया के ऊपर डाल देंगे। बैक्टीरिया की जो सेल वॉल है इस डाई को एब्जॉर्ब करेगी और उनका कलर वॉयलेट हो जाएगा, यानी पर्पल हो जाएगा। जैसे कि ये वाली सेल वॉल और ये वाली सेल वॉल जो है उस कलर को एब्जॉर्ब करेंगी और पर्पल हो जाएंगी। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर आयोडीन की ट्रीटमेंट करेंगे ताकि जो रंग है वो अच्छे तरीके से उसकी सेल वॉल के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए, उसके साथ फिक्स हो जाए। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे कि इसको अब रिमूव करेंगे। जैसे आप किसी कपड़े को रंग लेते हैं और फिर उसका रंग उतार भी सकते हैं। जैसे आमतौर पर हम मार्केट जाते हैं रंग साज के पास, उसको कहते हैं भाई ये दुपट्टा है इसको रंग कर दो, वो रंग कर देता है। फिर बाद में सूट चेंज हुआ, हमने उसका कलर चेंज करवाना, हम कहते हैं भाई इसका पुराना कलर उतार के इसको नया कलर कर दो। इसी तरीके से हम क्या करेंगे कि जो बैक्टीरिया के ऊपर हमने क्रिस्टल वॉयलेट डाली थी अब उसको हमने वहाँ से रिमूव करना है। उसके लिए हम अल्कोहल इस्तेमाल करेंगे या अल्कोहल का कंपोजिशन मिक्सचर होता है वो यूज़ करते हैं।
तो आयोडीन की ट्रीटमेंट के बाद हम डीकलराइजेशन करेंगे। डीकलराइजेशन से क्या होता है कि वो जो क्रिस्टल वॉयलेट डाई जो है एब्जॉर्ब की थी वो उतर जाएगी। अब किस बैक्टीरिया से उतरेगी? Gram negative bacteria. अब देखें Gram negative bacteria जो थे उनका कलर उतर गया सारा, यानी इसके ऊपर जो रंग चढ़ा हुआ था वो कच्चा था। इसकी जो सेल वॉल है Peptidoglycan की बनी हुई वो बहुत बारीक थी, उसने आसानी से रंग उतार दिया, रंग छोड़ दिया और वो दोबारा डीकलराइज हो गया। लेकिन ये वाले जो बैक्टीरिया थे जिनको ग्राम पॉजिटिव कहा जाता है, जिनकी थिक वॉल होती है, इनका जो डीकलराइजेशन है वो नहीं हो सकी। क्यों? क्योंकि इनका जो रंग था वो मजबूत है सेल वॉल के थिक होने की वजह से और वो उतर नहीं रहा। लिहाजा हम इसे कह देंगे कि डी ये Gram positive bacteria हैं, जिनका उतर जाएगा हम कहेंगे कि Gram negative bacteria हैं। इसलिए Gram positive bacteria में सी वी वन कॉम्प्लेक्स बन जाता है, क्रिस्टल वायलेट कॉम्प्लेक्स वन उसे कहते हैं, इसलिए उनका कलर जो है वो नहीं उतर रहा। फिर इसको मज़ीद हम चेक करने के लिए हम इनको एक और डाई होती है, स्टेन होती है, उसके साथ रंग करते हैं, उसका नाम है सेफ्रेनिन। इसके अलावा फ्यूशन भी इस्तेमाल की जा सकती है, लेकिन सेफ्रेनिन का इस्तेमाल करेंगे। जब सेफ्रेनिन का इस्तेमाल करेंगे तो जो Gram negative bacteria हैं, क्योंकि उनके ऊपर कोई और रंग नहीं है, वो पिंक हो जाएंगे, रेडिश पिंक कलर के हो जाएंगे, जबकि जो Gram positive bacteria हैं वो वायलेट कलर के ही रहेंगे। तो इस तरीके से ये कंफर्म हो जाएगा कि ये Gram positive bacteria हैं और ये Gram negative bacteria हैं। इनकी बना के ऊपर, इस स्टेनिंग प्रोसीजर की बना के ऊपर हम बैक्टीरिया को दो ग्रुप्स में तकसीम करते हैं, जिसमें ग्राम नेगेटिव और Gram negative और ग्राम पॉजिटिव की पहचान की जा सकती है। इसके अलावा भी इसकी और भी कई तरीके हैं जिनसे हम बैक्टीरिया को ग्रुप बंदी करते हैं, उनकी क्लासिफिकेशन करते हैं, लेकिन वो किसी और लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर जो मेन टॉपिक था वो Gram Staining का ही प्रोसीजर था। तो I hope कि ये लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। अगले लेक्चर तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।